नमस्कार दोस्तों स्वाकत है आपका हमारी चैनल आटोमोटिव में और आज की इस वोटिव में हम ऐसे कमर्शियल मेहिकल के बारे में बात करने वाले हैं जो कि हमारे इंडियान आटोमोटिव मार्केट में सबसे ज़्यादा बिखता है और सबसे ज़्यादा चाया हुआ है ह हम बात करने वाले हैं Tata SEV के बारे में यह जो Tata SEV है यह पूरी तरह से किलोएट के बैटरी मिलती है जो की 37 HP की पावर जेनरेट करती है और 130 NM का टॉर्क जेनरेट करती है जो की बहुती ज़दा बड़ी बात है अगर हम बात करें इस बैटरी का चार्जिंग टाइम के बारे में 6-7 गंटों में यह जो इलेक्रिक Tata SEV यह पूरी तरह से चार्ज ह हो जाता है और एक बार फुल चार्ज हो जाने के बाद यह आपको 155 किलोमेटर की रेंज आराम से निकाल के देने वाला है अब बात कर लेते हैं पेलोट के बारे में तो यहाँ पर कमपनी क्लेम करती है कि 600 किलो वजन यह आराम से उठा लेगी इसके चेसी के बारे में अग कोड़ाई है 1500 mm और इसकी हाइट है 2635 में ग्राउंड किलेरंस के बार में अगर हम बात करें तो 160 mm का इसका ग्राउंड किलेरंस है जिस वज़ाए से यह पत्थरों से टकराती नहीं है जमीन सी उचाई इसकी काफी द्यादा अच्छी है वील पेस के बारे में अगर हम बात क अगरे तो future strict design के साथ आती है और कुछ अलग और हटके दिखती है बात कर इसकी टायर साइस के बारे में तो इसके अंदर आपको 155 आर 13 के टायर मिलते है मतलब कि 13 इंच के टायर आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है ति अब बात कर लेते है सबसे important चीज इसकी price range के ये दिलनी के इसाब से आपकी city के इसाब से इसकी price अलग अलग हो जुकती है लेकिन दोस्तो इसमें एक फाइदे की चीज है state की और central की दो सबसेडिय आपको इसके अंदर मिलती है जिस वज़े से आपका इसमें बहुत अच्छा फाइदा हो जाता है तो ये एक plus point है तो द प्रीज लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राब कर देना